स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो चलिए आज जानते हैं वंडर ऑफ द वर्ल्ड के एक और नायाब वंडर के बारे में, जो है Great Pyramid of Giza. तो गीजा का Great Pyramid एक कब्र है इजिप्शियन फेरो खुफू का, जहां इसको बनाने में लगभग 20 साल लगे, जिसके अंदर तीन दफनाए जाने वाले चेम्बर्स है, जिसका निर्माण लगभग 2550 ईसा पूर्व हुआ था। और जिस समय बना था इसकी ऊंचाई एक मीटर थी, पर आज कुछ प्राकृतिक कारणों के कारण इसकी ऊंचाई एक सौ उनचालीस मीटर है। तो अगर आप आज इजिप्ट यानी कि मिस्र जाते हैं तो आप इस Pyramid के अंदर एंट्री ले सकते हैं रॉबर्स टनल के द्वारा। तो चलिए जानते हैं कुछ interesting facts Great Pyramid of Giza के बारे में। The Great Pyramid of Giza सबसे पुराना seven wonders of the world में से एक है, यानी आज मौजूद दुनिया के अजूबों में से सबसे पुराना। और ये Pyramid बाकी तीनों Pyramid में से सबसे बड़ा है, जो बॉर्डर करता है एल गीजा और इजिप्ट को। और साथ ही ये अब तक का बनाया गया सबसे बड़ा Pyramid है, जिसको बनाने में तेईस लाख पत्थरों का इस्तेमाल किया गया, जिनका वजन उनसठ मिलियन टन है। लेकिन Great Pyramid का ऐतिहासिक नाम खुफूस होराइजन था, मतलब खुफू का क्षितिज। और ये Pyramid एक ऐसा Pyramid है जिसके अंदर तक जाने का रास्ता है, और अगर आप राजा के चेम्बर तक जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको झुक के नीचे की तरफ अंदर जाना पड़ेगा। और वैसे the great pyramid of Giza में पहले एक उसके एंट्रेंस में घूमने वाला दरवाज़ा हुआ करता था, जिसका वजन बीस टन माना जाता है, जिसको अंदर से धक्का देकर आसानी से खोला जा सकता था। पर बाहर से ये समझ पाना कि एक दरवाज़ा था काफ़ी मुश्किल था, जो फिलहाल आज भी एक मिस्ट्री बनी हुई है। और इसी तरह के और दरवाजे पाए जाते हैं कुफू के पापा के Pyramid और उसके दादाजी के Pyramid में। और वैसे इस Pyramid को बनाने में जिस तरह के मिश्रण या सीमेंट का इस्तेमाल किया गया है, उसके कंपोजिशन को जानने के बावजूद भी उसको दोबारा बना पाना अब तक नामुमकिन है, जो Pyramid बनने में इस्तेमाल किए गए पत्थरों से भी ज़्यादा मजबूत है। और क्या आप जानते हैं the great pyramid of Giza के अंदर कोई भी राइटिंग या हीरोग्राफिकल चीज़ें नहीं पाई जाती। और ये Pyramid ही एक लौता Pyramid है जिसमें कॉनकेव साइड पाई जाती है, यानी कि इस Pyramid की हर एक साइड हल्की सी अंदर की ओर दबी हुई है। और साथ ही क्या आप जानते हैं अगर हम इस Pyramid को रेप्लिकेट करने की कोशिश करें आज की तारीख में तो ऐसा करना संभव नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास उस तरह की तकनीकें नहीं है जो एंशिएंट इजिप्शियंस के पास थी, जो कि ज़रूरी था Pyramid बनाने के लिए। तो इस शानदार Pyramid के अंदर तीन बैरल चेंबर बनाए गए थे, यानी कि दफनाए जाने वाले चेंबर बनाए गए थे, जिसमें से पहला चेंबर तल पे था, उसके ऊपर था क्वीन का चेंबर और उसके ऊपर था राजा का चेंबर। पर खुफू क्वीन चेंबर का किसी भी रानी के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहता था, बजाय उसके ये माना जाता है कि वो चेंबर वो अपने स्टैचू के लिए इस्तेमाल करना चाहता था। तो खैर ये थे कुछ अजीब facts या तथ्य Pyramid के बारे में। तो आपका क्या मानना है the great pyramid of Giza के बारे में? अपने विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye and have a nice day.